हेलो एवरीवन तो आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो ये देखिए हमारे पास आज क्या है, ये हमारा पुदीना का पौधा और इसे हम mint भी कहते हैं और ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी अच्छा है। मुझे तो लगता है हर किसी के गार्डन में ये पौधा ज़रूर होना चाहिए और मैंने भी बहुत सारे लगाए हुए दो तीन पौधे। और यहाँ पे देखिए कितना ख़राब हो रहा है। मैं एक महीने के लिए कहीं बाहर गई हुई थी तो इसका केयर नहीं कर पाई, तो देखिए जंगल की तरह हो गया है। तो उसी ही मैं दिखाना चाह रही कि उसे कैसे हम फिर से ठीक करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सारे जितने भी ख़राब हो चुके हैं डालियाँ सभी को इस तरह से काट देंगे। तो सभी को हम काटते जाते हैं इस तरह से और फिर देखिएगा कि फिर से नए नए बहुत अच्छे से निकल जाएंगे। वैसे हमेशा इसके पौधे की एक अच्छी बात है कि आप जितना इसको काटेंगे वो उतना घना होगा। तो इस तरह से सभी काट दें और ये पौधा अपने घरों में ज़रूर लगाएं। ये हेल्थ के लिए या पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसका चाय आप सुबह सुबह उठकर पिए, कम से कम सप्ताह में दो दिन पिए तो पेट की बीमारी मुझे लगता होगा ही नहीं। और मैं तो हमेशा ही पीती हूँ और बहुत पसंद करती हूँ इसे। तो इस तरह से आप लोग भी लगाएं। और देखिए सारे कट गए हैं। इसके बाद सारे काट कर हटा देना है। और देखिए काटने के बाद सिर्फ जड़ें रह गई है और कुछ भी नहीं है, फिर भी ये बहुत अच्छा से हो जाएगा। और इधर भी देखिए थोड़े से बच गए, उसे भी मैं काट देती हूँ। और उसके बाद हमें लेना है देखिए ये वर्मी कंपोस्ट। सारे काट देने के बाद हम क्या करेंगे, इस पर किचन वेस्ट का बना खाद भी डाल सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा खाद नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डाल दें। और इसे बहुत ज़्यादा केयर करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखें कि इसे हमेशा काटते रहें। और इसे जितना भी निकालेंगे उतना अच्छा पौधा हो जाएगा। तो महीने में दो बार खाली थोड़ी थोड़ी वर्मी कंपोस्ट देते रहे या किचन वेस्ट का खाद, तो ये होते रहता है। और देखिए हमने काट लिया और अब इस इसके ऊपर हमें पानी डाल देना है खाद मिलाने के बाद, क्योंकि हम इसकी गुड़ाई नहीं करते। और देखिए जड़ें भी बाहर आ रही हैं, लेकिन फिर भी ये फिर से हो जाएगा। और इसे और इसे हमने देखिए छोटे से गमले में लगाया हुआ, बहुत बड़ा गमला भी नहीं है और फिर भी ये हो रहा है। और देखिए हमने इतना सारा इसे काटा है, हम चाहे तो इससे पौधे भी निकाल सकते हैं, दूसरे पौधे बन जाएंगे इससे। तो देखिए इसी तरह से। और यहाँ पे देखिए ये वही गमला है जिससे हमने कट लगाया था। ये 20 दिन के बाद का रिज़ल्ट है। देखिए फिर से ये घना हो गया है और कितने अच्छी इसकी पत्तियाँ भी आ रही हैं और काफ़ी अच्छा है। तो इस तरह से करते रहने से ये पौधा हमेशा चलता रहेगा। और इसमें एक दो चीज़ का ख्याल रखना है कि इसके गमले कभी सूखने नहीं चाहिए, पानी हमेशा डलता रहे तो ये होते रहेंगे। और इसकी खुशबू भी काफ़ी अच्छी है। और हमने तो बहुत सारा लगाया हुआ है पूरे गार्डन में। तो आपके पास भी अगर ऐसा है तो आप इस तरह से काट सकते हैं और काटने के बाद ये अच्छा हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो एक लाइक करिएगा और हो सके तो अपने घरों में भी एक पौधा ज़रूर लगाइएगा। Thank you.